Hello friends, Roopam khana khazana में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ठंड शुरू हो चुकी है और ठंड में गर्मा गर्म रोटी के साथ अचार खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो इसलिए आज मैं आप सभी के लिए आंवले और गाजर के अचार की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप चार से पाँच महीने के लिए आराम से स्टोर भी कर सकते हैं। इस अचार के लिए ना ही आपको घंटों तक इंतज़ार करना है और ना ही इन्हें सुखाने की झंझट। बहुत ही कम समय में वो भी सबसे आसान तरीके से आप इस अचार को बना सकते हैं। बस आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखना होगा। तो बिना किसी देरी के आज की शानदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ आंवले और गाजर का अचार, जिसमें मैं मिर्ची और लहसुन का भी यूज़ करूँगी। सर्दियों के मौसम में आंवला और गाजर आसानी से मिल जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आंवले को बॉईल करूँगी, जिसके लिए मैंने एक बड़ा सा पतीला ले लिया है। उसमें ऐड किया है एक से दो ग्लास के करीब पानी। पानी में अब मैं ऐड कर रही हूँ आंवला। आंवले को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। पहले हमें आंवले को हल्का सा बॉईल कर लेना है, उसके बाद ही मैं इसमें गाजर ऐड करूँगी। तो ये देखिए, आंवले में हल्का फुल्का बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गाजर। गाजर को मैंने कुछ इस तरीके से रेक्टेंगुलर शेप में कट कर लिया है ताकि ये इजीली बॉईल भी हो सके और साथ ही साथ मार्केट वाले अचार जैसा लुक भी आ जाए। अब हमें इसे मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेना है, जब तक ये गाजर और आंवले हल्के से सॉफ्ट ना हो जाए। हमें इन्हें पूरी तरीके से बॉईल नहीं करना है, इनका हल्का फुल्का कच्चापन रहने ही देना है, अदरवाइज़ ये पूरे गल जाएँगे और अचार परफेक्ट नहीं बन पाएगा। तो ये देखिए, आंवले और गाजर अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। अब इसका पता कैसे लगाए, तो जैसा कि आप देख ही सकते हैं कि आंवले में क्रैक आना स्टार्ट हो गया है। जैसे ही आंवले में क्रैक आ जाए या फिर ये फटने लगे, उसी टाइम पर आप फ्लेम को कर दीजिए ऑफ। तो अब मैं इन्हें एक प्लेट में निकाल कर साइड में रख देती हूँ ताकि ये ठंडे हो जाए। और मैं इस अचार को बनाने के लिए दो से तीन मोटी हरी मिर्च और साथ साथ लहसुन का भी यूज़ कर रही हूँ। तो इन्हें नॉर्मल टेम्परेचर पर आने देते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप को देखेंगे। सो, इस स्टेप में आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आंवलों को कुछ इस तरीके से छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर लेना है। इसे आप नाइफ़ या फिर हाथों से भी कर सकते हैं। और इनकी जो बीच में गुठलियाँ होती हैं उसे आप निकाल कर फेंक दें, क्योंकि इस अचार को बनाने के लिए हमें उसकी ज़रूरत नहीं है। अब हमें इन्हें फ्राई कर लेना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है। मैं इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पर नॉर्मल ऑयल को ना लेकर अचार के ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। हमारे घर में पहले से ही कोई ना कोई अचार तो रहता ही है। वैसे ही मेरे पास भी आम का अचार था तो मैंने उसमें से हल्का सा ऑयल निकाल लिया और उसे मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। ऐसा करने से ये अचार एकदम लाजवाब बनेगा। पर टेंशन मत लीजिए, अगर आपके पास पहले से ही किसी अचार का ऑयल नहीं है तो आप इसे स्किप करके मस्टर्ड ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। मैं गारंटी देती हूँ तब भी आपका अचार एकदम शानदार बनेगा। तो पहले मैंने दो से तीन मोटी हरी मिर्च और सात से आठ लहसुन को थोड़ा सा भून लिया था। जैसे ही भुन चुके हैं, मैं अब इसमें ऐड कर रही हूँ आंवला और गाजर, जिसे मैंने उबाल कर रखा था।
अब इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर मिक्स कर लेंगे। हमें इसे पूरा पकाना नहीं है, बस हल्का सा रोस्ट करना है। तो ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। अब मैं फ्लेम को कर दूँगी ऑफ़ और नेक्स्ट स्टेप को देखते हैं। तो चलिए अब अचार के लिए मसाला तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है। पैन गरम हो चुका है, अब इसमें ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। अब डायरेक्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच के करीब जीरा, तीन से चार सूखी लाल मिर्च, दो चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सरसों, एक छोटा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच सौंफ और थोड़ी सी काली मिर्च। बस अब इसे मीडियम फ्लेम पर हमें रोस्ट कर लेना है। इसे चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ नीचे दिए गए लाइक के बटन को प्रेस करके मेरे यूट्यूब चैनल Roopam khana khazana को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसी ही रेसिपीज़ लाती रहती हूँ। तो ये देखिए, मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से रोस्ट कर लिया था। अब मैंने इसे निकाल लिया है एक प्लेट में। इसे हम ठंडा होने देते हैं। उसके बाद इसी से हम एकदम शानदार मसाला तैयार करेंगे। तो ये देखिए, ये ठंडा हो चुका है। अब सिंपली हमें इसका एक मसाला तैयार करना है, जिसके लिए मैंने एक मिक्सर ले लिया है। इसमें सबको डाल के फटाफट ग्राइंड कर लूँगी। तो जैसा कि आप देख ही सकते हैं, एकदम बारीक मसाला मैंने तैयार किया है और यही मसाला हम अचार को बनाने के लिए यूज़ करेंगे। तो अब मैंने ली है एक कढ़ाई, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ डेढ़ कप के करीब मस्टर्ड ऑयल। अचार का टेस्ट हमेशा मस्टर्ड ऑयल से ही इन्हांस होता है, तो आप हमेशा मस्टर्ड ऑयल का ही यूज़ कीजिएगा अचार बनाते टाइम। अब इसको हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जैसे ही ऑयल हल्का सा गर्म होने लग जाए, उसके बाद हमें इसी से एक मसाला तैयार करना है। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक बोल, इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। वैसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। मार्केट वाला लुक आए इसलिए हल्का सा रेड फूड कलर, ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और जो अभी हमने देसी मसाला तैयार किया था वो सब हम इसमें ऐड कर देंगे। फिर मैं ऊपर से ऐड कर रही हूँ डेढ़ चम्मच के करीब नमक, क्योंकि अचार में नमक ज़्यादा ही डलता है। और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मस्टर्ड ऑयल, जो मैंने अभी अभी गर्म किया था। मैंने आधा ही ऑयल यूज़ किया है, आधा मैं बाद में करूँगी। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई गट्स ना रह जाए। तो ये देखिए, मसालों को मैंने ऑयल के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे साइड में रख देते हैं और जो आधा तेल कढ़ाई में बच गया था उसमें मैं डाल रही हूँ भुनी हुई सब्जियाँ, जिसमें है आंवला, गाजर, मिर्ची और लहसुन। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो अभी हमने तेल के साथ मसाला रेडी किया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इन सभी को एकदम अच्छे से हमें मिला लेना है। इसे मैंने अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर दिया है और अब हमारा अचार पूरी तरीके से रेडी है। तो चलिए अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ।
तो रेडी है हमारा एकदम चटपटा और लाजवाब आंवला और गाजर का अचार। देखा आपने कितना आसान है इसे बनाना। अचार बनाने के लिए हमें बहुत ही ज़्यादा टाइम चाहिए होता है, पर देखा आपने इसको कितनी झटपट हमने तैयार कर लिया। अब जब भी आपका अचार खाने का मन हो, बिना कुछ सोचे समझे आप झटपट इसे बना सकते हैं। और सबसे बड़ा इसका फ़ायदा ये है कि आप इसे एक बार बनाइए, वो भी बिना किसी झंझट के, और छः से सात महीने तक आराम से स्टोर करके खाइए। साथ ही साथ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अचार किस किस का फेवरेट है। आई होप मेरी आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर करना ना भूलें। फिर से मिलेंगे एक और न्यू रेसिपी के साथ, और आपने मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखा उसके लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, bye bye.